अगर आपका HDFC bank में अकाउंट है और आपने अगर बहुत टाइम से उसमें अगर कोई भी पैसे नहीं डाले हैं तो हो सकता है आपका अकाउंट इनएक्टिव हो गया हो, या फिर आप अकाउंट यूज़ करते हैं, अगर आपने अपना अकाउंट मेंटेन नहीं किया हो तो हो सकता है HDFC bank ने आपके अकाउंट को माइनस में कर दिया हो, जो भी उनका चार्ज है। ऐसे बहुत सारे चार्ज हैं। तो हमारे पास बहुत कमेंट्स आ रहे हैं कि सर ये जो माइनस वाला अमाउंट है इसको कैसे निकालेंगे, या फिर आपका जो पैसा है वो होल्ड हो गया है उसको आप कैसे रिलीज़ करेंगे, और जो हमारा अकाउंट है मान लीजिए हमने बहुत टाइम से यूज़ नहीं किया है और इसमें बहुत सारा पैसा माइनस में हो गया है तो उस अकाउंट को बंद कैसे करेंगे। आप लोगों के बहुत सारे सवाल हैं HDFC bank को लेकर, वो आपके हम कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसको शॉर्ट आउट कर सकें। तो आज की वीडियो में हमने आपको ये सब कुछ बताया है, माइनस पैसा कैसे आप सही कर सकते हैं, अकाउंट अपना कैसे क्लोज कर सकते हैं, और भी जानकारी हमने आपको आज इस वीडियो में बताई है। तो ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। मेरा नाम है सुशील कुमार और आप देख रहे हैं डेली नया सीखो। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के साथ साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। देखिए, जैसा कि हम आपको बता रहे थे कि अगर आपका HDFC bank में अकाउंट है और आपका पैसा माइनस में हो गया है तो देखिए हमने पहली वाली वीडियो में भी कई बार हमने बताया है कि कुछ कारण होते हैं उसकी वजह से आपका जो पैसा है वो माइनस होता है। मान लीजिए अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है, अगर आप उसका पेमेंट नहीं करोगे तो वो माइनस में कर देंगे। कोई लोन है आपके ऊपर तब भी आपके अकाउंट को माइनस में कर देंगे। किसी भी तरीके का आपके ऊपर अगर ड्यू होगा बैंक का तो वो आपके अकाउंट को माइनस में कर देंगे। अब होता क्या है, कई बार क्या होता है जो बैंक के एम्प्लॉय होते हैं वो आपका अकाउंट तो ओपन कर देते हैं लेकिन आपको पूरी जानकारी वो नहीं देते। मान लीजिए कहीं पर आपको पच्चीस सौ रुपये मेंटेन करने हैं अकाउंट में, कहीं पे पाँच हज़ार, कहीं पे दस हज़ार, कहीं पे पच्चीस हज़ार, कहीं पर एक लाख रुपए, यानी कि आपका जैसा अकाउंट होगा, जैसी फैसिलिटी होगी वैसा आपको मेंटेन करना है। मेंटेन का मतलब ये होता है, मान लीजिए आपको महीने में पच्चीस सौ रुपये रखने ही रखने हैं, यानी कि बैंक का सिस्टम ये होता है, यानी कि पच्चीस सौ रुपये पर डे आपके अकाउंट में डले रहने चाहिए, जिससे कि अगर आप तीस दिन का उसका मल्टीप्लाई करोगे तो वो आपके पिचहत्तर हज़ार रुपये हो जाएंगे। इस तरीके से बैंक अपना जो भी कैलकुलेशन है उसको करती है। पाँच हज़ार वाला होगा तो पर डे पाँच हज़ार होने चाहिए इंटू तीस, यानी कि डेढ़ लाख रुपए महीने का मेंटेन इस तरीके से हो जाता है। ठीक है, अगर आप अपने अकाउंट को मेंटेन नहीं करोगे तब भी बैलेंस करना है। ठीक है, मान लीजिए अगर आपने आपका जो अकाउंट है वो पाँच हज़ार रुपये महीने का मेंटेन वाला है, अगर आप उसमें दो हज़ार रुपये रखोगे पूरे महीने, तो यानी कि आपका मेंटेन हुआ साठ हज़ार रुपये, ठीक है, तीस दिन का साठ हज़ार रुपये। बाकी का जो नब्बे हज़ार रुपये है उसका जो भी उनका इंटरेस्ट वगैरह होगा, पेनल्टी होगी, वो आपके अकाउंट से काट लेंगे। तो इस तरीके से आपका जो अकाउंट है वो माइनस में हो जाएगा। अब देखिए, बहुत सारे लोग ये कमेंट कर रहे हैं कि सर हमारा जो अकाउंट है अगर माइनस में हो गया है तो वो बंद कैसे होगा। देखिए, हम आपको बता दें, बंद केवल दो ही कंडीशन पे होगा। देखिए, अगर आपने कोई लोन नहीं ले रखा है, यानी कि आपके ऊपर कोई लोन का या क्रेडिट कार्ड का किसी भी तरीके का बैंक का वैसा कोई चार्ज नहीं है जो कि बैंक ने आपको दिया हो और वो आपने उनको पे नहीं किया हो, तो वो आपका अकाउंट बंद नहीं होगा। उसका आपको पेमेंट करना होगा, पेमेंट करने के बाद ही आप उस अकाउंट को बंद कर पाएंगे। दूसरी कंडीशन ये है, आपका अकाउंट है, मान लीजिए आज आपने अपना सैलरी अकाउंट ओपन किया, ठीक है, आज आपकी नौकरी है तो आपका काम चल रहा है, आपकी सैलरी प्रॉपर आ रही है। मान लीजिए आपके डेढ़ साल बाद आपकी नौकरी वहां से हट गई, आपका अकाउंट है, अगर आपके पास जब काम ही नहीं है तो आप उसमें पैसा कैसे डालोगे। तो बैंक क्या करती है, एक महीने का, दो महीने का, तीन महीने का उसमें जो चार्ज लगा लगा के चार्ज लगा लगा के दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बहुत सारे लोगों के तो बीस बीस हज़ार रुपये उसमें माइनस में हो गए हैं। तो ऐसे अकाउंट को आप बंद कर सकते हो। देखिए, अगर बैंक ने एसएमएस चार्ज काटा है, मेंटेन का चार्ज काटा है, अगर आपने अपने खाते में पैसा नहीं रखा है उसका अगर पैसा काटा है, किसी भी तरीके का अगर वैसा चार्ज काटा है जो कि आपने बैंक से नहीं लिया है फिर भी बैंक ने काटा है, तो आप उस अकाउंट को बंद कर सकते हैं। लेकिन उसकी कंडीशन एक ही है, आपको बैंक में जाना होगा, वहां पे जो भी आपके ब्रांच मैनेजर होंगे उनको आपको एप्लीकेशन लिखनी होगी कि सर ऐसे ऐसे हमें अकाउंट बंद कराना है, आपका अकाउंट हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। और अगर आपके ऊपर कोई लोन है, कोई क्रेडिट कार्ड है, कोई भी अगर आपने पैसा बैंक से लिया हुआ है तो वो अकाउंट आपका बंद नहीं होगा जब तक कि आप पेमेंट नहीं कर देंगे। अब देखिए, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि सर हमारा अकाउंट माइनस में हो गया है, हमारे पास क्रेडिट कार्ड भी नहीं है, हमने अपना मंथली एवरेज बैलेंस भी किया है, सब कुछ है, फिर भी हमारा माइनस में हो गया है। देखिए, मैं आपको बता दूं, कुछ ना कुछ कमी बैंक की तरफ से भी होती है, कुछ ना कुछ कमी हमारी तरफ से भी होती है। अगर आपने अपना बैंक का जो बैलेंस है वो मेंटेन किया है और कोई लोन भी नहीं लिया है, फिर भी अगर आपका अकाउंट माइनस में है तो इसके लिए आप कंप्लेंट कर सकते हैं ब्रांच में जाके और उनको बोल सकते हैं, देखिए सर हमने अपना अकाउंट भी मेंटेन किया है, सब कुछ मेंटेन किया है, लेकिन फिर भी जो हमारा बैलेंस है वो माइनस में क्यों है। तो वो उस चीज़ को चेक करेंगे और जो भी आपका पैसा कटा है वो आपके अकाउंट में रिवर्स हो जाएगा। और एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है, आप ध्यान रखिए, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है, अगर आपका ऑटो डेबिट क्रेडिट कार्ड से पेमेंट होता है और अगर आपने काफ़ी टाइम से पेमेंट उसका नहीं किया है तो आपको वो जो पैसा है वो अकाउंट में ही डालना पड़ेगा। उसके बाद वो उसको पैसे को काट लेंगे, उसके बाद आपका जो भी माइनस वाला सिस्टम है वो आपका ठीक हो जाएगा। और अगर आप मैनुअली पेमेंट करते हैं क्रेडिट कार्ड का और आपके पास अकाउंट भी है HDFC का, तो भी वो आपका पैसा माइनस में कर देंगे। उसकी कंडीशन ये है, आपको वो पैसा आपके अपने अकाउंट में नहीं डालना है, डायरेक्टली आपको जो क्रेडिट कार्ड का पेमेंट है वहां पे आप पेमेंट कर देंगे तो जो आपका माइनस वाला पैसा है वो आपका ठीक हो जाएगा।
और हमसे एक बात सबसे ज़्यादा पूछी जाती है वो ये है कि बहुत सारे जो सब्सक्राइबर हैं हमारे वो हमसे पूछ रहे हैं, सर जैसे कि मान लीजिए हमारा HDFC bank में अकाउंट है और हमारे पास स्टेट बैंक का क्रेडिट कार्ड है, तो क्या स्टेट बैंक वाले हमारे जो अकाउंट है उसको माइनस में या होल्ड कर सकते हैं? देखिए मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास उसका अगर ऑटो डेबिट है, मान लीजिए वो ऑटोमेटिक जब भी आपका बिल बनता है उसके बाद जो भी उनकी लास्ट डेट होती है, जैसे मान लीजिए अगर आपका 5 तारीख को आपका बिल बना स्टेट बैंक का और HDFC bank से आपका ऑटो डेबिट है, तो 5 तारीख को बिल बना तो 25 तारीख तक वो आपके अकाउंट से पैसे काट लेंगे। अगर आप अपने खाते में पैसे नहीं रखेंगे तो वो उसमें पेनल्टी लगा देंगे, वो उसको माइनस कर देंगे। और मान लीजिए अगर आपका क्रेडिट कार्ड है, आपका ऑटो डेबिट नहीं है, आप मैनुअली पेमेंट करते हैं, मान लीजिए आपका 5 तारीख को बिल बना तो 5 से 25 तारीख तक आपका जब मन करे जब आप उसको पेमेंट कर सकते हैं। इस कंडीशन में ये है कि बैंक जो है HDFC bank है उसका पैसा आपका माइनस नहीं होगा, जो भी चार्जेस हैं वो आपके क्रेडिट कार्ड में ही वहाँ पे इंक्लूड्स हो जाएंगे। तो दोस्तों देखिए ये आपके कुछ सवाल थे जिसका हमने आपको जो भी हमारे पास सॉल्यूशन था बैंक से हमने पता किया है और उन्होंने हमें जैसा बताया है वो हमने आपको बता दिया है। इसके अलावा अगर आपको कुछ और भी पूछना हो, किसी और तरीके की अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही हो बैंक संबंधित, तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर वीडियो में कोई कंफ्यूजन हो, कोई डाउट हो, किसी भी तरीके की अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं। हमसे जो भी मदद होगी हम आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करेंगे।